हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं केमिस्ट्री भाग के आपको बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बताने वाले हैं Class-10th के साइंस सब्जेक्ट के केमिस्ट्री भाग के। जैसे कि आप सबको पिछले वीडियो में फिजिक्स बायोलॉजी दोनों के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, केवल यहाँ पे केमिस्ट्री का बचा था। तो आज देखेंगे केमिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न के बारे में जो कि हर साल एग्जाम में पूछे गए हैं। और देखते हैं यहाँ पे सबसे पहला चैप्टर रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण जो है चैप्टर, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न इससे आने वाले हैं आपके एग्जाम के। तो इसलिए इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए देखते हैं। तो हम बात करेंगे सबसे पहले आपको क्वेश्चन बैंक के जो भी दिया रहे, आपका बुक रहे चाहे क्वेश्चन बैंक रहे, लेकिन हमारे पास क्वेश्चन बैंक है तो यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन बैंक से जो भी आपके बहुविकल्पी प्रश्न इनमें यहीं से बनने वाले हैं, 100% यहीं से बनेगा क्योंकि हर साल ये प्रश्न इसी यहीं से बनता भी है। तो देखते हैं जो भी आपका दिया है, ये जो इम्पोर्टेंट मार्क कर कर दिया है ये, इसे आप जरूर पढ़ लेंगे पूरे को एक बार, क्योंकि यहीं से आपका बहुविकल्पी प्रश्न बनता है। तो बहुविकल्पी प्रश्न यहाँ पे बहुत ही कम दिए गए हैं, लेकिन वो इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन इसमें जो दिया गया है इम्पोर्टेंट है, तो आप इसे जरूर पढ़ लीजिए। बहुविकल्पी प्रश्न यहीं से आने वाले हैं, तो इसे आप पढ़ लेंगे पूरा एक बार, यहीं से बहुविकल्पी प्रश्न हो जाएंगे। अब हम देखते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न को। अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न आपको मैं बता रहा हूँ कहाँ से पूछेंगे।
जलाने से पहले
तो अति लघु वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है, पहला क्वेश्चन है। और दूसरा क्वेश्चन है, लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं। लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं? क्योंकि अगर हम पेंट ना करें तो इसमें उपस्थित नमी ऑक्सीजन जो है नहीं हो पाते हैं। अगर हम पेंट अगर मान लीजिए क्यों करते हैं, अगर नहीं करते हैं तो वहां पे जानते हैं मूर्छा पकड़ लेता है, आप जानते ही हैं। पेंट करते हैं तो उससे आपका क्या होता है, नमी और ऑक्सीजन से आप क्रिया नहीं कर पाता है, जो आपका क्रिया होने रहता है नहीं हो पाता, इसलिए हम पेंट करते हैं। और हम इसमें बात बता दें, और इससे जंग नहीं लगती है आपका, ये जानते हैं। और इसका फार्मूला आप जरूर लिख देंगे जो भी इसका समीकरण है। अब बात करते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न की। तो लघु उत्तरीय प्रश्न में आपको बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पे आते हैं, हर साल आपको पूछे जाते हैं। मैं यहाँ पे जो भी आपके लघु उत्तरीय प्रश्न है हर साल पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न ये है, निम्नलिखित अभिक्रियाओं का संतुलित समीकरण लिखिए। आपको केवल समीकरण लिख देना है, आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न में। तो किसका किसका समीकरण लिखना है आपको ये भी बता दे रहा हूँ। पहला ये है, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल दानेदार जिंक के साथ अभिक्रिया करता है तो किस तरह समीकरण बनेगा। और दूसरा ये है, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एल्युमिनियम चूर्ण के साथ अभिक्रिया करता है तो किस प्रकार समीकरण बनेगा।
इस टाइप के प्रश्न आपको जरूर पूछे जाते हैं एग्जाम में, नहीं तो आपको जो दूसरा प्रश्न है, नहीं तो इस तरह के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे हर साल। ये 2019 NCERT, जब से आपका NCERT प्रश्न आया पैटर्न आपका 2019 से, तब से ये प्रश्न आपको पूछे जा रहे हैं। क्या होता है जब लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं क्या होता है। दूसरा ये है नाइट्रिक अम्ल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से अपक्रिया करता है तब क्या होता है। और तीसरा है एथेनाइक अम्ल सोडियम कार्बोनेट से अपक्रिया करता है तो क्या होगा। और चौथा ये है एथेनॉल को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म करते हैं तो क्या होता है। इस तरह के प्रश्न आपको जरूर एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अगर ये प्रश्न नहीं आता है तो इस टाइप के प्रश्न आपको मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्न के बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस टाइप के प्रश्न दोनों को देखने के लिए, नहीं तो आप लघु उत्तरीय प्रश्न आप नहीं समझ पाएंगे। पहले आप जाइए जरूर इस प्रश्न को देखिएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे हम देखेंगे विस्तृत उत्तरीय प्रश्न में, तो विस्तृत उत्तरीय प्रश्न में केवल एक ही प्रश्न है जो कि आपके बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाले हैं, क्योंकि ये इसमें एक ही प्रश्न ही बनता है आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न के रूप में। सबसे इसमें पहले बात करें इसको किस टाइप के प्रश्न को पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार की होती हैं, प्रत्येक को उदाहरण देकर समझाइए। पहले तो आपको रासायनिक अभिक्रिया बताना रहेगा, उसके बाद ये कितने प्रकार के होते हैं, जितने प्रकार के होते हैं सबके उदाहरण देकर आपको समझाना होगा ये किस तरह किस तरह कार्य करते हैं। तो ये हम बात करें तो ये कितने प्रकार के होते हैं, तो निम्नलिखित प्रकार में होते हैं। सबसे पहले हम बात करें तो संयोजन अभिक्रिया होती है, दूसरा बात करें तो वियोजन अभिक्रिया होती है, और तीसरा बात करें तो विस्थापन अभिक्रिया होती है, और चौथा बात करें तो द्विस्थापन अभिक्रिया होती है। अब हम बात करें कि इसको किस तरह प्रश्न को और अलग तरीके से पूछ सकता है, तो आपको पूछ सकता है कि संकलन अभिक्रिया पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। संकलन अभिक्रिया कहें चाहे रासायनिक अभिक्रिया कहें, बात एक ही होता है। तो आप हेडिंग डालेंगे रासायनिक अभिक्रिया, वहां से लिखना स्टार्ट कर देंगे। तो ये रहा पहले चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न के बारे में, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका मिल चुका है। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए इस वीडियो में था बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न के साथ। तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।